आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
संगिनी महिला समिति का अधिष्ठापन समारोह होटल पीएल पैलेस में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में संस्था ने राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कवयित्री डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी का संगिनी रत्न से सम्मानित किया। कार्यक्रम में दीपा गर्ग ने समिति की नवीन कार्यकारिणी को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। संगिनी महिला समिति का अधिष्ठापन समारोह होटल पीएल पैलेस में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में संस्था ने राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कवयित्री डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी का संगिनी रत्न से सम्मान किया गया। सम्मान पाकर डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी खासी खुश नजर आई। इस अवसर पर उन्होंने मातृ शक्ति के सम्मान में कुछ काव्य रचनाएं भी प्रस्तुत की।
सतत गीत संस्कार का, सतत गीत संस्कार का गाती है जो संगिनी सदा बन जाती है जो।
कार्यक्रम में संगिनी महिला समिति द्वारा संगिनी रत्न से सम्मानित डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी ने संगिनी महिला समिति की सभी बहनों को शुभकामनाएं दी, साथ ही इस कार्यक्रम की सराहना की।
पहले तो मैं संगिनी परिवार का आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि इस छोटी सी लेखनी को इस बड़े सम्मान के योग्य पाया है। आप सबका आभार व्यक्त करती हूँ। और आज यहाँ पर संगिनी का स्थापना दिवस भी है, तो बहुत शुभकामनाएं प्रेषित करती हूँ कि ये 17वां नहीं, ये 100वें स्थापना दिवस तक मैं भले ही जीवित न रहूँ, लेकिन ये अनवरत यात्रा जारी रहे। और यहाँ आज संस्कारों पर बात हो रही है। ये वाकई में ऐसा विषय है जिस पे चर्चा होनी बहुत आवश्यक है भी और हमारे लिए ये महत्वपूर्ण भी है, इसलिए कि ये एक शब्द है जो आपको विश्व में केवल और केवल हमारे देश में मिलेगा। वहाँ संस्कृति की बात तो होती है, संस्कारों की बात वहाँ नहीं होती। इसलिए उसका मुझे लगता है कि ये विचार जो है, ये बात जो है, सिर्फ आपको हमारे देश में सुनने को मिलेगी। और हमारे यहाँ घर में कैसे रहना है, माता पिता की सेवा करनी है, उठकर सुबह चरण स्पर्श करके जाना है, ये सारे संस्कार बच्चा अपनी माँ से, अपने परिवार से सीखता है। और आज इन्हीं बातों को लेकर यहाँ चर्चा हो रही है। मैं उसके लिए भी साधुवाद देती हूँ संगिनी परिवार को कि इस विषय पर आज ये चर्चा और परिचर्चा रखी है। पुनः आभार व्यक्त करती हूँ।
ये आज संस्कारों में जागरूकता का कार्यक्रम है। जैसा कि आजकल हम देख रहे हैं, हमारे घर के लड़के लड़कियां, बालक बालिका जो होते हैं वो बहुत ही गलत रास्तों पर जा रहे हैं। लड़कियां आजकल बहुत ही गलत काम भी कर रही हैं, लड़के भी ऐसी तरह से नशे में धुत हो रहे हैं जो नहीं होना चाहिए। ये हमारे परिवारों के संस्कार नहीं हैं।
तो इसी में हम बदलाव कैसे ला सकते हैं, हम माँ बाप किस तरीके से उसमें अहम भूमिका निभा सकते हैं कि हम अपने बच्चों को संस्कार विहीन होने से रोक सकें। तो उसी के लिए हमने आज एक छोटा सा कार्यक्रम रखा है जिसमें हमने संस्कारों की बात करी है, संस्कृति की बात करी है, राष्ट्र को और देश को कैसे हम लोग एक मजबूती दे सकते हैं, क्योंकि आज आने वाला जो कल है, हमारा भविष्य है, वो हमारा यूथ ही है। तो वो यूथ ना बिगड़े, इसके लिए आज के समय में आज हमारे परिवार में संस्कारों की बहुत बहुत आवश्यकता है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने आज इस कार्यक्रम का आयोजन किया है।
कार्यक्रम में मुख्य वक्ता के रूप में शामिल राधा शर्मा ने नई पीढ़ी के अंदर संस्कारों की कमी को किस तरह दूर किया जाए, इस विषय पर व्याख्यान दिया। कार्यक्रम में आए सभी अतिथियों का सम्मान किया गया। इस दौरान समिति के अध्यक्ष पूनम जैन ने कार्यक्रम की जानकारी दी।
आज हम सब लोग यहाँ संगनी के 17वें अधिष्ठापन के लिए एकत्रित हुए हैं। 16 साल पहले हमारी कुछ सखियों ने मिलकर एक पौधा लगाया था जो आज बट वृक्ष का रूप ले चुका है। हम लोग लगभग 100 महिलाएं हैं जो संगनी महिला मंच को क्रियान्वित कर रही हैं। बहुत नेक कार्य इस महिला मंच के द्वारा संचालित किए जाते हैं, जैसे कुष्ठ आश्रम जाकर वहाँ पर कुष्ठ रोगियों की सेवा करना, सामूहिक गरीब कन्याओं का विवाह कराना और बच्चों की पढ़ाई का वहन भी हम लोग करते हैं। और जहाँ कुछ भी हम लोग को ज़रूरत लगती है हम वहाँ पहुँचते हैं और उस कार्य में अपना सहयोग देते हैं। आज अधिष्ठापन के अवसर पर हम लोगों ने परिवार में सांस्कारिक जागरूकता कैसे हो इस विषय पर संगोष्ठी रखी है। उसके लिए हमने मधुर वक्ता के रूप में डॉक्टर राधा शर्मा जी को आमंत्रित किया है और साथ ही हमने संगनी रत्न अवार्ड डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी जी को दिया है। उन्होंने अपने ओजस्वी भाषण से यहाँ सबको अभिभूत किया है। हमारा नया सत्र भी शुरू होने जा रहा है जिसमें नए पदाधिकारियाँ अपना नया पदभार ग्रहण करेंगे।
मैं दीपा गर्ग, संगनी परिवार की संस्थापिका के रूप में 16 साल से कार्यरत हूँ। आज मैंने अपना अध्यक्ष पद पूनम जैन जी को ग्रहण कराया है। अभी तक मैं अध्यक्ष थी इस परिवार की और हमने 16 साल में जो हर साल हमारा एक अधिष्ठापन दिवस होता है वो 1 मई को फिक्स है कि हम लोग 1 मई को इसकी शुरुआत करते हैं। और 1 मई को शुरुआत करने के बाद हम हर स्थापना दिवस पर एक नया विषय लेकर, सामाजिक विषय लेकर कुछ न कुछ आगरा की कुछ पर्सनैलिटी हैं, जो महिलाएं हैं, जिनको लोग पहचानते नहीं हैं, जिनका एक तरह से वो उनमें बहुत प्रतिभा होती है लेकिन लोग वो सामने नहीं आ पाती हैं, उनको बुला के संगनी रत्न अवार्ड से सम्मानित करते हैं। और संगनी की शुभकामनाएं मेरे साथ हैं और मैं चाहती हूँ कि संगनी महिला मंच इसी तरह से आगे बढ़ता रहे और हम रुचि जी शर्मा जी के जैसे लोगों को सम्मानित करते रहें। आगे हमारा यही प्रयास रहेगा। सत्र में अधिष्ठापन की मैं सभी को शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। धन्यवाद।
आधुनिकता की इस दौड़ में संस्कारों को भूल रहे बच्चों को संस्कार के मायने समझाने के लिए समाज के बच्चों ने एक लघु नाटक का भी मंचन किया। Ajay Bahadur, Sea News Agra.